श्री राधा कृष्णाय नमो नमः। सर्वप्रथम मैं भगवान श्री राधा कृष्ण के श्री चरण कमलों की वंदना करता हूँ। आप सभी भक्त श्रोता जनों को भी सादर नमस्कार करता हूँ। महान संत कवि भगवान श्री कृष्ण के भक्त श्री रसखान जी द्वारा रचित ग्रंथ रसखान रत्नावली से अब तक हम आठ अध्याय का श्रवण कर चुके हैं। इसे आगे बढ़ाते हुए हम आज नौवें अध्याय का श्रवण करेंगे, जिसके सुंदर पदों की व्याख्या इस प्रकार से है। मोहन छवि रसखानी लखी अब दृग अपने नाही, ऊँचे आवत धनुष से छूटे सर से जाही। हे रसखान, मदन मोहन की सुंदर छवि देखने के बाद अब ये आँखें अपनी नहीं रही, जिस प्रकार धनुष से छूटने के बाद तीर अपना नहीं होता। मौमन मानिक ले गयो चिते चोर नंद नंद, अब बेमन मैं का करूँ परी फेर के फंद। मेरे मन का मानिक्य तो मन को चुराने वाले नंद नंदन श्री कृष्ण ने ले लिया है। अब बिना मन के मैं क्या करूँ, मैं तो भाग्य के फंद में पड़ी हुई हूँ। देखियो रूप अपार मोहन सुंदर श्याम को, वह ब्रजराज कुमार हिय जिन नैननी में बसयो। जब से उस अपार रूप वाले मनमोहन सुंदर सावरे श्याम को देखा है, वे व्रज राजकुमार श्री कृष्ण नेत्र, प्राण और आत्मा में बस गए हैं, अर्थात वही सब कुछ हो गए हैं। मन लीनो प्यारो चित पे छटाक नहीं देत, यही कहा पाठी पढ़ी दल को पीछो लैत। मेरे प्रियतम ने मेरा मन ले लिया है, परंतु देते छटाक भी नहीं। उन्होंने यही पाठ पढ़ा दिया है कि पहले अपना सर्वस्व दे दो, फिर मुझसे कुछ लेना। ए सजनी लोनो लला लहो नंद के गेह, चितयो मृदु मुस्काई के हरि सबे सुधि गेह। हे प्रिय, नंदलाल के दर्शन का लाभ होता है। जब हम नंद के घर जाते हैं, वे मधुर मुस्कान से देखते हैं और सबकी सुध हर लेते हैं। जोहन नंद कुमार को गए नंद के गेह, मोही देखी मुस्काई के बरसयो मेह स्नेह। मैं नंद कुमार श्री कृष्ण को खोजने नंद के घर गई थी। मुझे देखकर मदन मोहन मुस्कुराने लगे तो ऐसे लगा कि स्नेह के बादल ही बरस रहे हैं। श्याम सघन धन घेरी के रस बरस यो रस खानी, भय दिबानी पान करी प्रेम मद मदमानी। श्याम का स्नेह रस उमड़ घुमड़ कर बरस रहा है। रसखान, जिसने भी इस प्रेम मदिरा को पी लिया वह दीवानी हो गई। अरे अनोखी बाम तू आई गैनो नई, बाहर धरसी ना पाम है छलिया तुव ताक में। अरे अनोखी दुल्हन, तू नई नई गौने से लाई है, छलिया मनमोहन तुम्हारी ताक में है, बाहर पाँव मत रखना।
नैन लखयो जब कुंजन ते वन में निकसयो अटकयो मटकयो री, सोहत कैसो हरा टटकयो अरु जैसो किरीट लगयो लटकयो री। रसखानी रहे अटकयो हटकयो ब्रजलोग फिरे सटकयो भटकयो री, रूप सवे हरिवा नटको हियरे फटकयो झटकयो अटकयो री। जब मधुवन की झाड़ियों में देखा तो उसमें से श्याम मटकते हुए इठलाते हुए निकल रहे थे। उनकी शोभा ताज़ा खिले हुए पुष्प के समान लग रही थी। रसखान तो भूले से खड़े थे, लेकिन ब्रजवासी तो स्वयं भूले भूले से भटकते रहे। नटनागर प्रभु का वह रूप अद्भुत है। दूध दुहो सीरो परियो तातो ना जमायो करियो, जामन दयो सो धरियो धरियो खटाई गो। आन हाथ आन पाए सबही के तबही ते, जबही ते रसखानी तानन सुनाई गो। जो ही नर त्यो ही नारी तैसी ये तरुण बारी, कहिए कहारी सब ब्रज बिलाय लाई गो। जानिए ना आली यह छोहरा जसोमती को, बांसुरी बजाए गो कि विष बराए गो। दूध निकाल कर रखा ही रह गया, उसे कोई जमा नहीं पाया। जामन धरे धरे खट्टा हो गया, कोई भी कुछ नहीं कर पाता। रसखान, जब से मदन मोहन अपनी बांसुरी की तान सुना गए हैं, जैसे नर वैसे ही नारी, जैसे ही तरुण ब्रज के सभी नर नारी जैसे सब कुछ भूल गए हैं। जसोमती के इस छोकरे को छोटा मत समझना। बांसुरी क्या बजा गया, जैसे जहर ही बरसा गया। बजी है बजी रसखानी बजी, सुन के अब गोप कुमारी ना जी हो, ना जी हो कोई जो कदाचित कामनी कानी मैं बाकू जो तान कु पीहो। कुपीहे विदेश संदेश ना पावती मेरी वह देह को मेन सजी है, सजी है तो मेरो कहा बस है सु तो बैरिनी बांसुरी फेरी बजी है। बज गई, फिर से बज गई। रसखान, इसे सुनकर अब ब्रज कुमारियाँ जीवित नहीं रहेगी। वह नारी जब भी अभी भी जीवित नहीं रहेगी जिसके कानों में यह मधुर आवाज़ पड़ गई, प्रियतम तो विदेश में है, मेरे मन व देह की शोभा बढ़ गई है, और यदि यह शोभा बढ़ी है तो इस पर मेरा क्या वश है। यह दुश्मन बांसुरी तो फिर से बज गई है। अधर लगाए रस प्याए बांसुरी बजाए, मेरा नाम गाए हाथ जादू कियो मन में। नटवर नवल सुघर नंद नंदन ने, करी के अचेत चेत हरि के जनत में। झटपट उलट पुलट हट परिधान, जान लागो लालन पे सबे बाम बन में। रस रास सरस रंगीलो रसखानी आनी, जानी जोर जुगति विलास किए जन में।
अपने होठों से लगाकर उन्होंने रस पिला दिया, जब उन्होंने अपनी प्यारी बांसुरी बजा दी। मेरा नाम बांसुरी में बजाकर हाय, उन्हें तो मुझ पर जैसे जादू कर दिया। सुंदर मदन मोहन नटवर नागर गिरधर ने घर में बैठे बैठे ही मुझे अचेत कर दिया। अपने अस्त व्यस्त वस्त्रों को ठीक कर सभी ललनाएँ वन में जाने लगी। हे रसखान, उस रंगीले मोहन ने महारास रचाकर सभी के मन में वास कर लिया है। कान दे अंगूरी रहिबो जबही मुरली धुनी मंद बजे है। मोहनी तानन सो रसखानी अटा चढ़ी गोधन जे है तो गे है। टेरी कहो सिगरे ब्रज लोगनी कलही को कितनी समुझे है। माई रे वा मुक्की मुस्कानी संहारी ना जे हे ना जे हे। कानों में उंगली डालकर मैं कहीं छिप जाऊँगी जब कन्हैया अपनी मुरली मंद स्वर में बजाएँगे। रसखान कहते हैं कि उसकी मोहिनी तान तो ऐसी है जो गायों तक के मन को मोह लेती है। मैं पुकार कर कहती हूँ कि ब्रजवासियों, कल तुम कितना ही समझाओगे, मुरली की मोहिनी सबको अपने वश में कर लेगी। माँ, उस मुख की मुस्कुराहट कैसी है जो तन को संभलने भी नहीं देती। जा दिन ते वह नंद को छोहरो या बन धेनु चराई गयो है। मीटही ताननी गोधन गावत बैन बजाए रिझाए गयो है। वा दिन सो कहू टोना सो के रसखानी हिय में समाई गए है। को न काहू को कानी करे सिगरो ब्रज बीर बिकाए गयो है। जिस दिन से वह नंद का बालक श्री कृष्ण इस वन में गाय चरा गया है, अपनी गाँव को लिए मीठे स्वर में बांसुरी बजा गया है, उस दिन से वह सब कुछ जादू सा करके हृदय में समा गया है। कोई किसी की बात कहाँ सुनता है, सभी व्रज उसके हाथों बिकसा गया है। रंग भरयो मुस्कात लला निकसयो कल कुंजनी ते सुखदाई। मैं तबही निकसी घर ते तकी नैन बिसाल की चोट चलाई। रसखानी सो घूमी गिरी धरती हरनी जिमी बान लगे गिरी जाई। टूटी गयो घर को सब बंधन छूटी गयो आरज लाज बढ़ाई। अपनी रंग भरी मुस्कान अपने होठों पर सजाए। कल जब मदन मोहन लता कुंज से बाहर आ रहे थे तभी मैं अपने घर से निकल रही थी। उन्होंने मुझे देखकर अपने विशाल नेत्रों से चोट की। रसखान, मैं तो घूमकर उसी तरह धरती पर गिर गई जिस तरह बान की चोट खाकर हिरनी गिर पड़ती है। उस दिन से घर के सभी बंधन छूट गए, सभी श्रेष्ठता और बड़ाई छूट गई है। हेरत बार ही बार उते तो बावरी बाल कहाँ धो करेगी। जो कबहू रस खानी लखे फिर क्यों हूँ ना बीर री धीर धरेगी। मन ही है काहू की कानी नहीं जब रूप ठगी हरि रंग ठरेगी। याते कहो सिख मानी भटू यह हेरनी तेरे ही पैड़ पड़ेगी।
तुम बावरी जिन्हें बार बार खोजती हो, तुम उनका क्या करोगी? जो वे दिख पड़े तो धीरज कैसे रख पाओगी? जब उनके रूप में रंगकर ठगी जाओगी तो तुम्हें कोई बात समझ में नहीं आएगी। मैं सच सच कहती हूँ सखी, मेरी बात मान लो। यह उन्हें खोजना एक दिन तुम्हें ही परेशान करेगा। इस प्रकार से श्री रसखान रत्नावली से आज नवम अध्याय की संपन्नता होती है। श्रवण करने के लिए और अपना बहुमूल्य समय देने के लिए आपको धन्यवाद। श्री राधा कृष्णाय नमो नमः।